जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। यहाँ पर इंडिया को तो बना दिया गया है, लेकिन यहाँ पर बड़ा सवाल अभी भी यही उठ रहा है कि इंडिया बन तो गया, लेकिन इंडिया से प्रधानमंत्री की कुर्सी का उम्मीदवार कौन होगा? कांग्रेस बोल चुकी है कि उसको प्रधानमंत्री की कुर्सी की महत्वाकांक्षा नहीं है, वो किसी को भी मौका देने के लिए तैयार है। ऐसे में बेंगलुरु में 17 और 18 जुलाई को दो दिन चली विपक्षी मीटिंग में कुछ हासिल हुआ तो वो है सिर्फ और सिर्फ गठबंधन का नया नाम इंडिया, मतलब कि Indian National Development Inclusive Alliance. सबसे बड़ा सवाल बना ही रहा कि 2024 में लोकसभा चुनाव में मोदी के सामने कौन, इसे लीड आखिर करेगा कौन? मणिपुर में इस समय जो पूरी घटनाएं चल रही हैं उसके बाद वैसे भी मोदी जी को सामने आकर बोलना पड़ा है और अभी भी उनके ऊपर सवालिया निशान लगे ही हुए हैं। इंडिया में कुल जमा शामिल 26 पार्टियां अब मुंबई में मिलने वाली हैं और इसी में तय होगा कि विपक्षी गठबंधन का चेहरा आखिर कौन होगा। अगली मीटिंग की तारीख भी तय नहीं है। सारी बातें 11 मेंबर की कोऑर्डिनेशन कमेटी तय करने वाली है। अलायंस का दिल्ली में एक अलग ऑफिस भी होगा। मीटिंग खत्म होने के बाद हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिहार के सीएम नीतीश कुमार नहीं थे, लालू तेजस्वी भी नहीं थे। बीजेपी नेता सुशील कुमार मोदी ने आरोप लगाया कि अलायंस का संयोजक ना बनाए जाने से नाराज होकर नीतीश बिहार लौट चुके हैं। हालांकि नीतीश की पार्टी जेडीयू के अध्यक्ष ललन सिंह ने नाराजगी की खबरों को गलत बताया। हालांकि संकेत मिल गए कि अलायंस में एका एकता को बनाए रखना एक बहुत बड़ी चुनौती के रूप में इस समय सामने आ रहा है। खैर, इसमें सबसे पहले अलायंस का नाम एनडीए रखने, इंडिया रखने पर ही नीतीश कुमार राजी नहीं थे। उन्होंने कहा भी कि ये देश का नाम है, क्या ये नाम किसी पार्टी को दे सकते हैं? नए गठबंधन को लीडर के अलावा भी कई चीज़ों पर सहमति बनानी, जैसे सीट शेयरिंग, कॉमन कैंडिडेट, विधानसभा चुनाव में अपनी आपसी तालमेल और रीजनल पार्टियों की महत्वाकांक्षाओं को भी इनको ध्यान में रखना है। इसके अलावा प्रधानमंत्री पद के दावेदारों की लिस्ट भी काफ़ी लंबी है। शरद पवार, नीतीश कुमार, ममता बनर्जी, राहुल गांधी, arvind kejriwal इस रेस में काफ़ी आगे। हालांकि राहुल गांधी इंडिया अलायंस को लीड करने से पीछे हट चुके हैं। अलायंस के केंद्र में कांग्रेस ही है और सबसे बड़ी पार्टी होने की वजह से छोटे दलों को संभाल रखना उसकी जिम्मेदारी। कांग्रेस ने बेंगलुरु की बैठक में 25 पार्टियों को बुलाया था। इनमें 17 पहले से उसके साथ थीं और 8 पार्टियां पहली बार लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ आ रही हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस कुल 52 सीटें जीतकर दूसरे नंबर पर रही थी। डीएमके 24 और टीएमसी 23 सीटों के साथ तीसरे और चौथे नंबर पर रही थी। शिवसेना के पास 19 और जदयू के 16 सांसद थे। इनमें से डीएमके, टीएमसी, जदयू और शिवसेना का एक धड़ा इंडिया अलायंस का हिस्सा है, यानी इनके लिए कांग्रेस को अपनी सीटें छोड़नी होगी। सबसे बड़ा खतरा है कांग्रेस रीजनल पार्टियों और नेताओं को अपनी बराबरी पर खड़ा कर देगी। मई में कांग्रेस ने कर्नाटका में 135 सीटें जीतकर बहुमत से सरकार बनाई। वहीं पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि कांग्रेस जहां मजबूत है वहां लड़े, हम उसका समर्थन करेंगे, इसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन उसे भी दूसरे दलों का समर्थन करना चाहिए। कांग्रेस के एक सीनियर लीडर ने मीडिया से बातचीत में बताया कि 2024 के लोकसभा चुनाव में पार्टी कुल 370 सीटों पर ही कैंडिडेट उतारेगी, 173 सीटों पर सहयोगी दलों को समर्थन देगी। अगर ऐसा हुआ तो पिछले करीब 5 लोकसभा चुनाव, मतलब कि 99, 2004, 2009, 14 और 2019 में पहली बार ऐसा होगा जब कांग्रेस 400 से भी कम सीटों पर चुनाव लड़ने वाली है।
ऐसे में पश्चिम बंगाल में टीएमसी, तमिलनाडु में डीएमके, दिल्ली पंजाब में आम आदमी पार्टी, झारखंड में जेएमएम और चार राज्यों में कांग्रेस की सरकार है। बिहार में कांग्रेस, आरजेडी और जेडीयू का गठबंधन सरकार में है। झारखंड और तमिलनाडु में भी कांग्रेस सरकार का हिस्सा है। रीजनल पार्टियां जिन राज्यों में सरकार चला रही हैं वहां सीटों का बंटवारा कांग्रेस के लिए काफ़ी मुश्किल होगा। ऐसे में देखना होगा कि कौन एक दूसरे के लिए किस राज्य में कितनी सीटें छोड़ता है। राज्यों के हिसाब से अगर हम समझें तो अलायंस की मुश्किलें और भी ज़्यादा हैं। जैसे यूपी में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने 2017 का विधानसभा चुनाव साथ लड़ा था, तब इस गठबंधन को मात्र चौवन सीटें मिली थी। कांग्रेस 114 सीटों पर चुनाव लड़ी थी और सिर्फ सात जीत पाई थी। तो वहीं सपा ने कुल सैंतालीस सीटें जीती थी और इस हार के बाद कांग्रेस ने सपा से दूरी बना ली थी। 2022 के विधानसभा चुनाव में सपा और आरएलडी ने गठबंधन किया। सपा ने आरएलडी को तैंतीस सीटें दी थी, इनमें से आठ सीटें वो जीते थे और उसके बाद ये गठबंधन टूटने की खबरें आ रही हैं। आरएलडी के प्रदेश अध्यक्ष रामाधीश राय कह चुके हैं कि कांग्रेस के बिना यूपी में कोई गठबंधन मुमकिन नहीं है, पर समाजवादी पार्टी कांग्रेस के साथ अलायंस के पक्ष में कभी दिखती ही नहीं है। अब देखिए, यहाँ पर एक सिनेरियो यही बनता है कि तीनों पार्टियां इंडिया अलायंस में साथ हैं। सपा के पास पिछले दो चुनावों में गठबंधन की हार के सबक हैं। यूपी के बाद अब सपा, आरएलडी, कांग्रेस और अपना दल मतलब कि कमेरावादी का गठबंधन हो सकता है। सोर्सेस का तो यह भी कहना है कि कांग्रेस दस बीस सीटों की मांग कर सकती है, बाकी बची सीटें समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के कैंडिडेट्स के लिए छोड़ी जाएंगी। बिहार में लोकसभा की कुल चालीस सीटें हैं, जहां पर कि 2019 का चुनाव बीजेपी के साथ लड़ा हुआ है। इस गठबंधन ने उनचालीस सीटें जीती थी, एक सीट कांग्रेस को मिली। अब जेडीयू बिहार में आरजेडी, कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियों के साथ महागठबंधन सरकार चला रही है। अब इस इनकी सीटों में जेडीयू की हिस्सेदारी के बाद कांग्रेस के लिए बिहार में ज़्यादा सीटें ले पाना बेहद मुश्किल है। बिहार में पिछले बार कांग्रेस ने नौ सीटों पर चुनाव लड़ा था और सिर्फ एक जीत पाई थी। इस बार कांग्रेस अपने हिस्से की दो से तीन सीटें आरजेडी और जेडीयू को दे सकती है। वहीं दिल्ली और पंजाब में अभी आम आदमी पार्टी की बहुमत वाली सरकार है। दिल्ली की सात लोकसभा सीटों के बंटवारे के लिए आम आदमी पार्टी के साथ कांग्रेस को माथापच्ची करनी पड़ेगी। अभी सातों सीटें बीजेपी के पास है। दिल्ली में 2019 में चुनाव में बीजेपी को करीब सत्तावन परसेंट वोट मिले थे, कांग्रेस को बाईस परसेंट और आम आदमी पार्टी को अट्ठारह परसेंट। पंजाब में भी कांग्रेस आम आदमी पार्टी से आगे है। 2019 के चुनाव में इनमें से तेरह में से सात सीटें जीती थी। आम आदमी पार्टी को एक सीट मिली थी। यहाँ कांग्रेस तेरह सीटों में से छह पर ही अपने कैंडिडेट्स उतारने पर तैयार हो सकती है। इंडिया के बहाने आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पहली बार साथ भी आ सकते हैं। अलायंस के संयोजक के लिए दिल्ली के सीएम arvind kejriwal भी रेस में हैं। वे शुरुआत से कांग्रेस के कट्टर विरोधी रहे। सूत्र बताते हैं कि अलायंस का नाम यूपीए रखने पर arvind kejriwal सबसे ज़्यादा असहमत थे। दरअसल 2011-12 में उन्होंने सरकारी भ्रष्टाचार के खिलाफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन मूवमेंट चलाया था। तब केंद्र में यूपीए और दिल्ली में कांग्रेस की सरकार थी। इसी आंदोलन के बदौलत arvind kejriwal ने पार्टी बनाई और तभी से दिल्ली में सीएम है।
arvind kejriwal यूपीए का हिस्सा बनते तो उन पर उंगलियां भी उठती। इसके अलावा मीटिंग में उन्होंने सीट शेयरिंग फार्मूला तय करने पर ज़्यादा जोर दिया। हालांकि इस पर कोई सहमति नहीं बन पाई। विपक्षी गठबंधन के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल पश्चिम बंगाल में, जहां लोकसभा की कुल बयालीस सीटें हैं। 2019 चुनाव में टीएमसी ने 22 सीटें जीती थी। बीजेपी 18 सीटें जीतकर दूसरे नंबर पर रही। कांग्रेस को यहां पर सिर्फ दो सीटें मिली थी। अभी राज्य में कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियों का गठबंधन है। दोनों टीएमसी के खिलाफ चुनाव लड़ती हैं और तीनों पार्टियां नए अलायंस में साथ हैं, पर चुनाव में साथ आ पाएंगी कि नहीं, इस पर अभी भी सवाल है। वहीं मीटिंग के बाद सोमवार को सीपीआई के नेता सीताराम येचुरी ने साफ कह दिया कि पश्चिम बंगाल में टीएमसी के साथ गठबंधन नहीं होगा। लेफ्ट कांग्रेस, बीजेपी और टीएमसी के खिलाफ होंगे। उन्होंने कहा कि फिलहाल इंडिया में प्रधानमंत्री पद के लिए कोई चेहरा नहीं। पिछले हफ्ते ही बंगाल कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने कहा था कि पश्चिम बंगाल में कांग्रेस और लेफ्ट मिलकर टीएमसी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगी। हालांकि मीटिंग में सोनिया गांधी और ममता बनर्जी साथ बैठी थी। दो साल बाद उनकी ये मुलाकात हुई। दोनों ने आधे घंटे तक बात करी और बताया जाता है कि पश्चिम बंगाल के कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी के बयानों की वजह से ममता बनर्जी नाराज हैं। अधीर रंजन चौधरी ने दरअसल ममता बनर्जी को तानाशाह उनके कार्यकर्ताओं को गुंडा बताया था। बीजेपी के खिलाफ मजबूत अलायंस के लिए कांग्रेस को ममता की जरूरत है। वे अपने राज्य में लगातार बीजेपी को बड़े अंतर से हरा रही हैं। नेशनल लेवल की नेता हैं और प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवार भी हैं। विपक्षी बैठक के तुरंत बाद दिल्ली में एनडीए की भी बैठक हुई। इसमें इंडिया से ज़्यादा अड़तीस पार्टियां शामिल हुई। बीजेपी के अलावा एनडीए में शामिल पार्टियों की संसद में मौजूदगी बहुत कम है। इसकी सैंतीस पार्टियों में से कुल इकतीस सांसद ही इनमें मौजूद हैं। विपक्ष को लगता है कि उसने नया अलायंस बनाकर बीजेपी को डिफेंसिव कर दिया है और इसी के हिसाब से वो आगे की तैयारी कर रहे हैं। अलायंस की अगली बैठक महाराष्ट्र में होगी। वहां हाल में बीजेपी ने एनसीपी को तोड़ा है, इसलिए वहां विपक्ष की एकता दिखाने के लिए मीटिंग की जाएगी। सोर्सेज के मुताबिक दूसरी मीटिंग चेन्नई में होगी। तमिलनाडु दक्षिण का एक बड़ा राज्य है। सीएम स्टालिन यहाँ पर मजबूती से जमे हुए हैं। चर्चा है कि नरेंद्र मोदी 2024 के लोकसभा चुनाव में तमिलनाडु की किसी सीट से खड़े हो सकते हैं, इसलिए बीजेपी को मैसेज देने के लिए इस राज्य को चुना गया है। तीसरी बैठक पश्चिम बंगाल में होगी। ममता बनर्जी ने जिस तरह से बीजेपी को पहले विधानसभा चुनाव और अब पंचायत चुनाव में शिकस्त दी है, विपक्ष इसे एक मॉडल के रूप में देख रहा है। सोर्सेस के मुताबिक विपक्ष के अलायंस के लिए इंडिया नाम राहुल गांधी ने सुझाया था और इस पर मोहर ममता बनर्जी ने लगाई थी। राहुल और ममता की केमिस्ट्री अब प्रेस ब्रीफिंग के स्टेज पर भी दिखाई दी थी। ये सलाह मशवरा करते रहे। ब्रीफिंग की शुरुआत कर्नाटका कांग्रेस के अध्यक्ष डी के शिवकुमार ने करी। दूसरे नंबर पर ममता बनर्जी को बोलने के लिए मौका दिया गया। ममता बनर्जी ने कहा कि left let's fight with us, NDA can you fight with India, Bhajpa can you fight with India. बहुत चर्चा के बाद कोई नाम विपक्षी गठबंधन को रिप्रेजेंट करने वाला नहीं लगा था। ऐसे में भारत जोड़ो अलायंस पर ज़्यादातर नेताओं ने कहा कि ये एनजीओ जैसा लग रहा है। सभी नाम एनडीए यानी कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के सामने फीके लग रहे थे। राहुल के सुझाए गए नाम पर ममता बनर्जी ने मोहर लगाई। सीताराम येचुरी पहले सहमत नहीं थे, लेकिन फिर मान गए। कई और नेता भी इस नाम से सहमत नहीं थे।
सोर्सेस का मानना है कि विपक्ष के लीडर के नाम पर भी चर्चा हुई। इसमें arvind kejriwal और नीतीश कुमार के नाम सबसे आगे थे। ममता बनर्जी का नाम भी आया, पर ममता ने पहले ही इनकार कर दिया। वे अभी पश्चिम बंगाल पर ही फोकस करना चाहती हैं। पिछली बार गठबंधन बना था तब ममता बनर्जी दिल्ली पहुंची थी। विपक्ष के लीडर के तौर पर उनका नाम लगभग तय था। विपक्ष के बार बार बिखरने के बाद फिलहाल ममता ने खुद को स्टेट तक सीमित रखने का फैसला किया है। सोर्सेज बताते हैं कि पहले चार लोगों को पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण के हिसाब से संयोजक बनाने की बात हुई। इस पर सहमति नहीं बनी। किसी एक के नाम पर तो कोई तैयारी नहीं हुआ। माथापच्ची के बाद ग्यारह मेंबर की कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने पर सहमति बनी। इस कमेटी का मुखिया कौन होगा, इस पर बात ही की गई थी कि इसे अगले बैठक तक के लिए टाल दिया गया, ये ताकि ग्यारह सदस्यों के नामों पर एक राय बन सके। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर काफ़ी कुछ मनमुटाव की स्थितियाँ बन रही हैं, लेकिन यहाँ पर आगे चलकर अब क्या होगा ये कहना कुछ मुश्किल है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।